जिस पेशेंट को भी क्रॉनिक डायलिसिस की या मेंटेनेंस डायलिसिस की आवश्यकता है उसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। दो तरह की डायलिसिस होती है, या तो सी ए पी डी जिसे कंटिन्यूअस एम्बुलेटरी पेरिटोनियल डायलिसिस बोलते हैं, जो पेट में एक नली लगा के घर पे बंदा दिन में तीन से चार एक्सचेंजेस कर लेता है या रात में साइक्लर द्वारा कर लेता है, तो वो तो रोज़ होती है। और अब बचा जो hemodialysis होती है, जिसे खून की डायलिसिस कहा जाता है सामान्य भाषा में, और जो अस्पताल में या आजकल कभी-कभी घर पे भी कराई जा सकती है, ऐसी सुविधाएं आने लगी है जो काफ़ी एल्डरली पेशेंट्स हैं या मूवमेंट्स नहीं हो सकते, उनको घर पे भी सुविधा मौजूद होने लगी है। ऐसे में इनको मिनिमम तीन बार ज़रूर करना चाहिए, और इसलिए क्योंकि आइडियली हम लोग किडनी का रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, डायलिसिस को हम किडनी रिप्लेसमेंट थेरेपी बोल रहे हैं। तो किडनी रिप्लेसमेंट थेरेपी में दो ब्रॉड टॉपिक्स हैं, डायलिसिस या ट्रांसप्लांटेशन। डायलिसिस में दो ब्रॉड डिविजन्स हैं, सी ए पी डी या hemodialysis, जिसे खून की डायलिसिस करते हैं। सी ए पी डी जो पानी वाली डायलिसिस कह सकते हैं, पेट के नली के थ्रू होती है। तो अब सी ए पी डी तो पता है कि रोज़ करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें रोज़ डे-, डेली एक्सचेंजेस करेंगे और उससे डेली गंदगी बाहर जाएगी, और उसमें खान पान की सुविधा भी बढ़ जाती है, पानी का ड्यू-, वो भी इंटेक भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वहाँ रोज़ पानी निकल रहा है, जो गंदगी है वो निकल पा रही है। यहाँ सप्ताह में तीन बार, मीन्स सप्ताह में तीन मतलब तीन दिन कर रहे हैं और चार दिन नहीं कर रहे हैं यहाँ भी। तो आपको और सबको ये समझना पड़ेगा कि जब हम सप्ताह में तीन बार तीन से चार घंटे डायलिसिस कर रहे हैं तो सप्ताह में खाली बारह घंटे डायलिसिस हो पा रही है। उसमें भी बीच में बाधा आती है, जैसे कभी ब्लड प्रेशर लो हो गया, कभी कभी फ्लो प्रॉब्लम हो गई, तो कई तरह की समस्याओं के साथ नौ से बारह घंटे की डायलिसिस ही हो पाती है सप्ताह में। और अगर आप जोड़ें तो सप्ताह में चौबीस इंटू सात घंटे कितने घंटे हो रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में किडनी की फुल अच्छी डायलिसिस होने के बाद भी आप किडनी का एटलीस्ट for thirty to forty percent function he replace कर पा रहे हैं। और डायलिसिस केवल गंदगी रिलीव कर रही है, हमें उसके साथ खून बढ़ाने का इंजेक्शन, ब्लड प्रेशर कंट्रोल की दवाइयाँ, अगर हार्ट या डायबिटीज़ की दवाइयाँ हैं तो वो दवाइयाँ, और हमें जो न्यूरोपैथी हो रही है, जो गैस्ट्रोपैथी हो रही है, जो और प्रॉब्लम चल रही क्रोनिक प्रॉब्लम्स, क्योंकि हर डायलिसिस का पेशेंट करीब करीब कुछ न कुछ प्रॉब्लम से जो गुजर रहा होता है। तो इसलिए डायलिसिस अगर सही नहीं होगी तो उसकी जो हार्ट की प्रॉब्लम, जो उनकी न्यूरोपैथी की प्रॉब्लम, जो उनकी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, जो उनकी gastro nutritional problem, gastric intake, vomitings, diarrhoea, ये सब, क्योंकि किडनी को हम पहले भी बार बार बता चुके हैं कि किडनी एक सिस्टमिक डिजीज़ है, किडनी किडनी डिजीज़ नहीं है।
जैसे ही एक व्यक्ति का किडनी इन्वॉल्व होती है, मतलब उसका पूरा शरीर इन्वॉल्व होता है, क्योंकि किडनी तो एक तरह से कई बार लास्ट इन्वॉल्वमेंट होता है, या अगर प्राइमरी डिजीज़ भी है तो किडनी इन्वॉल्वमेंट मीन्स कि हार्ट, लंग, लीवर सब इन्वॉल्व है। ये मान लेना कि किडनी को एक कंपार्टमेंट में बैठी है कि उसको ठीक कर दे और सब ठीक है, ऐसा गलत है। आइडली कोई भी एक मेजर ऑर्गेन जिसमें लीवर, हार्ट, लंग और किडनी और ब्रेन जैसा इन्वॉल्वमेंट होता है, हाथ पैर को छोड़ दिया जाए अगर, तो जो ये पाँच छः मेजर ऑर्गेन्स हैं, ये अगर एक ऑर्गेन भी मिनिमल इन्वॉल्वमेंट भी होता है तो वो सब ऑर्गेन्स को इन्वॉल्व करता है। तो आजकल इस बात को समझना होगा कि किडनी, हार्ट, लीवर और लंग को अर्ली स्टेज में पकड़ लेना, बीमारियों को अर्ली उसका इन्वॉल्वमेंट डॉक्टर्स को करना और अर्ली मैनेजमेंट करना। और दूसरी बात एडिक्वेट, दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, अर्ली मैनेजमेंट और एडिक्वेट मैनेजमेंट। तो जहाँ डायलिसिस की एडिक्वेसी की बात आती है, साइंटिफिक भाषा में हम लोग बोलते हैं डायलिसिस एडिक्वेट है कि नहीं। जैसे और दवाइयाँ हैं उसी तरह डायलिसिस की डोज होती है कि एक मोटा व्यक्ति है, एक जो है बहुत ही हेक्टिक अच्छा यंग व्यक्ति है और खूब खाना पीना खा रहा है, खूब हेक्टिक काम कर पा रहा है और करना चाहिए। डायलिसिस का मतलब है कि वो एक्टिव लाइफ जिए, वो सामान्य और संपूर्ण लाइफ जिए। तो उसके लिए आपको डायलिसिस कई बार चार बार तक, पांच बार तक ट्राई की गई है अच्छे देशों में जहां पैसे की दिक्कत नहीं होती। अभी अपने यहाँ भी जो लोग अफोर्डेबिलिटी बढ़ रही है तो सलाह तो ये जाती है कि आप रोज़ डायलिसिस करें। और इसीलिए हाई फ्लक्स डायलाइजर भी आ रहे हैं कि एफिशिएंसी, हाई एफिशिएंसी डायलाइजर्स, जिसमें कि आप सामान्य डायलाइजर से डेढ़ से दो गुना जो है डायलिसिस का फ़ायदा ले सकते हैं, क्योंकि जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो ज़्यादा निकल सकती हैं। तो high flux dialysis almost daily और ऑल्टरनेट डे डायलिसिस, और एक तरह से खान, तभी खान पान अच्छा हो पाएगा, तभी आपका गंदगी अगर साफ़ नहीं होगी तो डायलिसिस का मेन पर्पज़ है गंदगी को एडिक्वेटली साफ़ करना, और अगर साफ़ नहीं होगी तो आपको भूख नहीं लगेगी, आपके और समस्याएं बढ़ती जाएंगी, वीकनेस बनेगी, आपका ब्लड लेवल अच्छा नहीं होगा। तो ऐसे में अच्छी, जिसे एडिक्वेट डायलिसिस कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कहीं आने वाले 20, 25, 30 साल के बारे में सोचना है, जिसको डायलिसिस पे ही रहना है, जिसको हम मेंटेनेंस डायलिसिस बोलते हैं, वो अगर अच्छी नहीं होगी तो लंबे समय तक नहीं चल पाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हम रखें आपका ख्याल।